आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पे। सर, एक क्वेश्चन जो कि बाकी काफ़ी लोगों को इशू क्रिएट करता है कि लोग पूछते हैं जिसके पास फंड है वो कभी कहता है कि मैं प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करूं, मैं शेयर्स ले लूं, मैं एफ डी पे इन्वेस्टमेंट कर दूं, तो राइट वे क्या है?
जी जी हम्म हम्म
ये बड़ा कंफ्यूजिंग मैटर रहता है। तो इसमें आपका क्या क्या राय है आपकी?
देखो, पहली बात तो ये तुम्हारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि तुम्हारे पास फंड है, ठीक है ना।
सही बात है।
ठीक है, आजकल का टाइम ऐसा है कि किसी पे फंड ही नहीं है, ठीक है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं, चाहे वो आपके क्लाइंट्स हो, वो तुम्हें कभी नहीं बताएंगे कि उन पे फंड्स है। वो तो जब आप उनकी I T R भरोगे तो उसमें देखोगे कि सेविंग अकाउंट में बीस बीस लाख रुपए पड़े हुए हैं, ठीक है ना। अब मुद्दा ये है कि जो ये हमारे पास फंड रहता है, ठीक है, इसका क्या करें। देखो, एक लेवल के बाद मेरा अपना ऐसा मानना है कि एक लेवल के बाद पैसा आपको पैसा कमा कर देता है, अगर आप उस पैसे का सही यूज करते हो। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना क्या ये बात सही है या नहीं। तो मेरे पास बहुत लोगों ने पूछा मेरे से कि साहब अगर मेरे पास पाँच करोड़ रुपया आ जाए तो क्या मैं उस पैसे से पैसा कमा के अपनी आगे की जिंदगी चला सकता हूँ? Answer is yes. क्या मैं इस पैसे को पाँच से सात करोड़ दस करोड़ कर सकता हूँ? Answer is yes. लेकिन अब मुद्दा ये आता है कि इस पैसे का यूज कैसे करें, पैसा आपको पैसा कमा के कैसे देगा, ठीक है ना। क्या ये पांच करोड़ आपने देखा होगा, एक फोटो आप देखना, एक वीडियो आप देखना, जिसमें क्या है कि कोई अमिताभ बच्चन जी के पास गया कौन बनेगा करोड़पति में, और वहां से पांच करोड़ सात करोड़ रुपए कमाए, और उसके बाद वो आज दो साल बाद तीन साल बाद फिर उसी लेवल पर आ गया, वही पांच सौ रुपए का काम कर रहा है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति ने पांच सात करोड़ कमा लिए थे तो क्या आपको नहीं लगता कि अब तो उस व्यक्ति को उसी पांच सात करोड़ से भी अगर कमाता तो वो अपनी पूरी लाइफ अच्छी काट सकता था? अब आप कहोगे सर कैसे काट सकता था, है ना। कई लोग कहेंगे सर इसे बैंक में डाल देते तो पैसे से लाइफ कट जाती। हाँ, ये भी बात ठीक है, लेकिन क्या बैंक में डालना ही सॉल्यूशन है? कई लोग कहेंगे बैंक में भी ना डालते क्या पता बैंक डूब जाए, इससे ज्यादा सेफ है कैश रख लेते घर में, डेली निकालता रहता, डेली खर्च करता रहता, पांच करोड़ खर्च करने में भी तो समय लगता। लेकिन रिस्क तो यहां पे भी है कि जो वो कैश अपने घर में रखता कल को चोरी हो जाती, हो गया जीरो। तो पहले इस चीज को समझना कि भाई हर जगह रिस्क है, कहीं पर ज्यादा है कहीं पर कम है। सर अगर बैंक में रखता तो रिस्क नहीं था। भाई अगर आप उसे बैंक में रखते तो बैंक भी तो डूब सकता था, ऐसा नहीं है कि बैंक नहीं डूबा, लेकिन चांसेस कम है। बैंक में जो पैसा रखते हो उसमें पूरे का इंश्योरेंस थोड़ी होता है। तो आप ये मत मुझे कहना कि सर रिस्क नहीं है, रिस्क कहीं पर कम हो सकता है मोहित जी, कहीं पर ज्यादा हो सकता है। लेकिन अगर आप पैसे से पैसा कमाना चाहते हो तो उसके मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा, ठीक है ना, जिन टिप्स को फॉलो करके आप अपने पैसे से पैसा कमा सकते हो। एक बार पचास लाख कमा लो, बीस लाख कमा लो, चालीस लाख कमा लो, उसके बाद उस पैसे को भी तुम तो काम करते ही रहो, तुम मत छोड़ना काम, लेकिन पैसे को भी काम पे लगा दो। तो जानना चाहते हो आप? हाँ जी, तो अगर आप जानना चाहते हो तो देखो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि भाई आप अपने घर में आप अपने घर में कोई ज्यादा कैश मत रखना, आप अपने घर में कोई ज्यादा कैश मत रखना। सर ज्यादा मतलब? भाई देखो, अगर आपका महीने का खर्चा बीस हजार रुपये का है, महीने का खर्चा पचास हजार रुपये का है, तो आप एक महीने का कैश रख लो ज्यादा से ज्यादा, कि हो सकता है लॉकडाउन हो जाए या कुछ भी हो जाए, इमरजेंसी हो जाए, तो इतना कैश आपके पास होना चाहिए। आजकल तो इतने की भी जरूरत नहीं होती, ए टी एम वेटीएम सब पास में होते हैं, सब लोग फोन पे पेटीएम से लेते हैं।
जरूरत ही नहीं पड़ती है। हम्म,
तो मेरा पहला मानना यह है कि अगर आप घर में कैश को रखते हो तो आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है। रीजन क्या है कि अगर आपने अपने घर में एक साल कैश को रख लिया, आपने अगर दस लाख रुपए एक साल अपने घर में कैश को रख लिया, पहली बात सेफ्टी इशू, दूसरी बात एक साल बाद उसकी वैल्यू वैसे ही कम हो जाएगी।
हाँ,
तो वो जो दस लाख रुपए का कैश है एक साल बाद आपके नौ लाख चालीस हजार रुपए का रह सकता है, नौ लाख पचास हजार का रह सकता है, क्योंकि रेट बढ़ गया, इन्फ्लेशन बढ़ गई और उसकी वैल्यू हो गई कम। तो कैश को घर में रखना सबसे बड़ी बेवकूफी है। तो सर फिर क्या करें? तो पहली चीज कैश को घर में नहीं रखना। दूसरी चीज सर ऐसा करते हैं फिर बैंक में रख लेते हैं। अब आपने जो बैंक में कैश रख, रखा या बैंक में जो आपका पैसा है, कई लोगों के बैंक अकाउंट में बहुत पैसा होता है, बड़े खुश होते हैं, लेकिन मेरा मानना है नहीं, बैंक अगर आपको सेविंग बैंक पर चार परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा है, पांच परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा है, तीन परसेंट का साल का इंटरेस्ट दे रहा है, कुछ नहीं दे रहा, क्योंकि इन्फ्लेशन तो ज्यादा बढ़ रही है, तो बैंक में जो पैसा आपने रखा उसकी भी वैल्यू कम होती है। लेकिन आप बैंक में रखना चाहिए कुछ पैसा। मान लो जैसे आपका पचास हजार रुपये का महीने का खर्चा है, तो आप दो लाख रुपए रख लो कि अगर कोई इमरजेंसी पड़ गई, कोई मेडिकल इमरजेंसी है, कोई इमरजेंसी है, तो वो आपके पास रहे। लेकिन अगर आपने बीस लाख रुपए कैश बैंक में रखा हुआ है और आप एक ट्रेंड फॉलो कर रहे हो कि ये पिछले छह महीने से बीस का बीस ही है, उन्नीस हो गया, अट्ठारह हो गया, बाईस हो गया, इक्कीस हो गया, मतलब जो एक्सेस बैलेंस है कैश का, जो एक्सेस बैलेंस है कैश का, और आपको पता है कि इसका आगे कोई यूज भी नहीं दिख रहा, तो आप इस पैसे को काम पर लगा दो। सर कैसे काम पर लगा दे?
अब कई लोग कहेंगे सर शेयर मार्केट ले लो, भाई शेयर मार्केट में जिसे नॉलेज है उसी के लिए फायदा है। सर म्यूचुअल फंड ले लो, भाई जिसे नॉलेज है उसी के लिए फायदा, रिस्क है। तो सर और क्या क्या कर सकते हो आप? आप हमेशा इस पैसे को डाइवर्सिफाई करो सर, अलग अलग जगह पर लगा सकते हो। जैसे मैं अपना एग्जांपल दूं, अगर मेरे पास आज की डेट में पंद्रह लाख रुपए एक्स्ट्रा होंगे तो मैं कोशिश करूंगा जिस एरिया में मैं रह रहा हूं, जिस एरिया में मेरा ऑफिस है, तो वहां पर एक ऑफिस परचेज कर लूंगा। अब जैसे ही मैंने पंद्रह लाख का ऑफिस परचेज करा तो इंडिया में depend on the city to city, आप पंद्रह लाख का अगर ऑफिस परचेज करते हो तो इसका जो रेंट है ना दस हजार रुपये तक भी आ जाता है कई बार, नहीं तो आठ हजार नौ हजार तो आ ही जाता है, आठ से लेकर दस हजार का रेंट आ जाता है। सर रिटर्न तो कुछ भी नहीं हुआ। नहीं भाई, आप अगर रेंटल इनकम को देखोगे, अगर ऑफिस की बात कर रहे हो, रेंटल इनकम को देखोगे, आपकी फिक्स पैसिव इनकम हो गई, आपकी फिक्स पैसिव इनकम हो गई, और प्रॉपर्टी का रेट बढ़ भी सकता है, तो आपको यहाँ डबल बेनिफिट होता है। तो सबसे पहले जो मैं आपको इन्वेस्टमेंट बताता हूँ वो आपको मैं प्रॉपर्टी की ही बताता हूँ। आज के टाइम में इंडिया में प्रॉपर्टी के रेट बढ़ भी रहे, और अगर ये ऑफिस वाली इन्वेस्टमेंट है, ये इसमें ना बड़ा अमाउंट नहीं लगता, आप पंद्रह लाख रुपए से लेके एन नंबर ऑफ अमाउंट तक का ऑफिस ले सकते हैं। और आज की डेट में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे शहर ऐसे हैं जहां पर आप रहते हो या आपका ऑफिस है, तो आप अगर वहां पर आसपास थोड़ा सा ध्यान लगाओगे तो आप देखोगे कहां पर डिमांड ज़्यादा है, तो आप यहां पर ऑफिस लेके एक पैसिव इनकम बना सकते हो। सर एफ डी करा ले, पी पी एफ में डाल ले, ये भी थोड़ा बहुत कर सकते हो। अब मान लो आपको अपने बुढ़ापे की चिंता है, तो भाई आप पी पी एफ में पैसा डाल लो कि इसमें से निकालना ही ना पड़े, क्योंकि इसमें से निकलता नहीं है जल्दी, ठीक है ना, कि आपको भविष्य सिक्योर हो गया। आपने एफ डी करा ली कि चल पांच साल बाद निकालूंगा, क्योंकि यहां पर आप अपने आप को बाउंड कर दे रहे हो अपने पैसे को कि भाई यहां पर डाल दे, यहां से निकाल ही नहीं सकते, ठीक है ना। तो थोड़ा बहुत अमाउंट आप इसमें भी डाल सकते हो, लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन मैंने आपको बताया, एक तो बताया ये रेंटल वाला, ठीक है ना जी, आप यहां से एक रेंटल इनकम बना सकते हो, ठीक है ना। अब कई लोग क्या करते हैं, आप मुझे बताना कि इनमें से क्या सही है। भाई एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, मान लो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, उसने क्या करा, जॉब करके, ठीक है ना, बीस लाख रुपए इकट्ठे कर लिए सर। अब वो प्रैक्टिस में आना चाहता है, तो प्रैक्टिस में आना चाहता है, प्रैक्टिस के लिए उसे दो चीज जरूरी है, एक उसे ऑफिस जरूरी है और एक उसे कार जरूरी है कि भाई कार ले ले या ऑफिस ले ले, ठीक है ना, क्योंकि कार क्लाइंट से मीटिंग के लिए या ऑफिस जो क्लाइंट्स आएंगे उसके लिए। तो मैं उसे ये सजेस्ट करूंगा कि भाई अगर तुम प्रैक्टिस में जा रहे हो, चाहे यहाँ पर चार्टर्ड अकाउंटेंट है, चाहे एडवोकेट है, चाहे प्रोफेशनल है, मैं कहूँगा कोई बात नहीं, कार बाद में डिले कर लियो। अभी अगर तेरे पास बीस लाख रुपए है, पंद्रह लाख रुपए है, तो अपना छोटा सा ऑफिस ले ले, अब उससे क्या फायदा होगा, उससे क्या फायदा होगा कि जो आपकी रेंटल इनकम है, जो आपकी रेंटल इनकम है, ठीक है ना, या जो आपके रेंट पे एक्सपेंस होने थे वो सेव हो जाएंगे। अब अगर कल को आपको मन करा दोबारा जॉब में जाने का तो कोई बात नहीं, ऑफिस ऐसी जगह लो, देख कर लो जिससे कि वो रेंट पर चला जाए। लेकिन अगर वो शुरुआत में कार ले लेता है वो मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, ठीक है ना। कार तो बाद में ई एम आई पे वगैरह पे भी आ जाएगी अगर प्रैक्टिस चल रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको ना फाइनेंशियल डिसीजन लेना बड़ा आसान है, ठीक है। थोड़ा सा उसमें ध्यान रखना पड़ेगा आपको कि आप कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहे, क्योंकि अगर आपने गड़बड़ करी तो ये तो जैसे हमने इस वीडियो में आपको सिर्फ अभी ये सजेशंस दिया है, ऐसे ना बहुत एन नंबर्स ऑफ सजेशंस है, ठीक है ना। वो डिपेंड करता है कि आप पे कितना पैसा है, ठीक है ना, कितने पैसे आपको कैश में रखने चाहिए, कितने सेविंग में रखने चाहिए, कितने एफ डी में रखने चाहिए। तो आप हमें ना कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, मैं आपको और इसके आंसर्स देता रहूंगा।
इसमें सर अर्निंग पे भी डिपेंड करता है कि वो पर्सन की कैटेगरी ऑफ इनकम क्या है। जैसे अगर कोई उसकी एज क्या है, कैटेगरी ऑफ इनकम क्या है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या क्या हैं, वो सब चीज़ें भी मैटर करती हैं।
राइट, बिल्कुल राइट राइट,
अगर वो अभी इंडिविजुअल है, वो अर्न कर रहा है, उसके हिसाब से वो प्लान कर सकता है। अगर वो फैमिली वाइज है तो उसके हिसाब से उसको देखना पड़ेगा।
बिल्कुल
ये सब चीज़ें सिनेरियो अलग अलग मैटर करते हैं।
बिल्कुल
इसमें लिक्विडिटी फंड कितना रखना है कैश में, ताकि अगर कोई इमरजेंसी आए तो निकाल पाएँ।
बिल्कुल बिल्कुल हम्म बिल्कुल
बाकी ये अब बिल्कुल सर ने सही बताया कि एलोकेशन ऑफ फंड ज़रूरी है।
हम्म
कहते हैं ना, don't put all your eggs in the same basket.
बिल्कुल।
वही वाली बात है कि पोर्टफोलियो जितना डाइवर्सिफाइड हो उतना अच्छा है। तो सर ने बहुत अच्छी राय दी कि अलग अलग हमारे को कैसे डाइवर्सिफाई करें ताकि बेस्ट रिटर्न्स उससे आ सके। तो thank you so much sir, thank you.
Thank you ji, thank you. आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना आपका क्या डाउट है, क्योंकि हर व्यक्ति के लिए ये अलग चीज़ है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you.